नमस्कार, कैपिटल टीवी की तरफ से आप सभी को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। स्पेशल रिपोर्ट में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ निम्मे सिन्हा। दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत आज अपना चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। देशवासियों में उत्साह है, देश में उमंग है, चारों ओर तिरंगे की लहर दिखाई दे रही है। Kartavya Path पर अलग ही नजारा देखने को मिला। राष्ट्रपति droupadi murmu ने तिरंगा फहराया और परेड की शुरुआत हुई, जहां एक और खास तरीके से भारत अपने गणतंत्र दिवस को सेलिब्रेट कर रहा है, वहीं दुनिया में भी भारत के गणतंत्र दिवस की छाप दिखाई दी है। इस बीच दुनिया भर के नेताओं ने भी भारत को गणतंत्र दिवस के इस खास दिन पर बधाई दी है। इजरायल ने भारत के एकता और अखंडता को ध्यान में रखते हुए कई भाषाओं में इस खास दिन की बधाई दी। वहीं भारत के सबसे बड़ा लोकतंत्र होने के नाते दुनिया के अन्य देशों ने भारतवासियों को रोचक अंदाज में बधाई दी है। इजरायली दूतावास ने भारतीय गणतंत्र दिवस पर एक खास वीडियो साझा किया है। वीडियो के शुरुआत में देखा जा सकता है कि इजरायली डिप्लोमेट India गेट के दौरे पर गए हैं और वहां वो अंग्रेजी सहित हिंदी में भारतवासियों को बधाई दे रहे हैं। इस दौरान उन्होंने कहा कि हमारी दो प्राचीन सभ्यताओं के इतिहास के आधार पर भारत और इजरायल एक महान रणनीति साझेदारी साझा करते हैं। हमारे लोगों के बीच प्यार और सम्मान कूटनीति से परे है। सबसे खास बात तो ये रही कि उन्होंने इंडिया गेट पर भारत को उसकी मातृभाषा हिंदी में गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं दी।
Based on the history of our two ancient civilizations, India and Israel share a great strategic partnership. The love and respect between our people go beyond diplomacy. Israel के तरफ से सभी भारतवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
इसके अलावा कारवां आगे बढ़ा तो इजरायली मिशन के उप प्रमुख ओहद नकाश कयानार ने भी दिल्ली के भ्रमण पर निकले, यहाँ के कल्चर की तारीफ की। सबसे खास बात तो ये रही कि भारत में इजरायली मिशन के उप प्रमुख ओहद नकाश कयानार ने पंजाबी भाषा में भारतीयों को गणतंत्र दिवस की बधाई दी।
ਸਾਰੇ ਭਾਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਗਣਤੰਤਰ ਦਿਵਸ ਦੀਆਂ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾਵਾਂ।
सबसे खास अंदाज को इजराइल के नेताओं को ये लगा कि उन्होंने भारत के हर एक स्टेट की संस्कृति को दर्शाया और खास अंदाज में भारत की तारीफ की। इसी के साथ इजराइल के एक राजनीतिक सलाहकार हैगर स्पिरो ताल ने राजस्थानी भाषा में अपनी शुभकामनाएं दी। सबसे खास बात तो ये रही कि वो शुभकामनाएं देते हुए रंगोली बनाती नजर आई। उन्होंने राजस्थानी में गणतंत्र दिवस की बधाइयां दी।
आप सगळ्यांना गणतंत्र दिवस री हियातनी शुभकामना।
इनके अलावा मोहम्मद हैब नाम के प्रवक्ताओं में से एक ने बांग्ला में भारत को गणतंत्र की बधाई दी। इनके अलावा तीन और इजरायली राजनयिकों ने मराठी, उर्दू और असमिया में देशवासियों को बधाई दी, वहां के कल्चर को दर्शाया।
সকলকে জানাই প্রজাতন্ত্র।
গণতন্ত্র দিৱসৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিলো। জয় হিন্দ।
भारत के गणतंत्र को दुनिया ने खास अंदाज में सलाम किया। तिरंगे की शान और भारत की संस्कृति की झलक दुनिया भर में दिखाई दी। अमेरिका, इजराइल, ऑस्ट्रेलिया ने खास अंदाज में बधाई दी। इसके साथ ही ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीस ने ट्वीट कर भारत को गणतंत्र के खास दिन की बधाई दी। उन्होंने ट्वीट कर कहा,
प्रधानमंत्री narendra modi और भारतवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक बधाई। भारत 26 January को गणतंत्र दिवस मनाता है और ऑस्ट्रेलिया इस दिन को खास तौर पर सेलिब्रेट करता है। हमारे राष्ट्रीय दिनों का संयोग इसे हमारे लोगों द्वारा लंबे समय से एक दूसरे के लिए स्नेह की भावना और आज हमारी दोस्ती की गहराई का जश्न मनाने का अवसर बनाता है। ऑस्ट्रेलिया और भारत कभी भी करीब नहीं रहा है। यह हमारे साझा भविष्य की हर चीज की याद दिलाता है और हमें अपने संबंधों को मजबूत और गहरा करने के लिए आगे देखना होगा।
भारत को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं देने का उससे भी खास अंदाज अमेरिकी दूतावास को देखने को मिला।
अमेरिकी दूतावास ने भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को गाकर गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं दी। यानी कि दुनिया के तमाम देशों में भारतीय दूतावास भी गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। इस पावन अवसर पर पूरा भारत राष्ट्रीय रंगों में सराबोर नजर आ रहा है। देशवासी भी एक दूसरे को बधाई और शुभकामना संदेश दे रहे हैं। यह सिलसिला लगातार जारी है। इस बीच भूटान के प्रधानमंत्री ने चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर भारत के लोगों को शुभकामनाएं दी। भूटान के पीएम ने कहा,
भारत जैसे जैसे एक नए रास्ते पर आगे बढ़ रहा है, मैं भारत की प्रगति और समृद्धि के लिए अपनी शुभकामनाएं देता हूं।
परेड में हर बार की तरह इस बार भी कई राज्यों की झांकियां शामिल हुई। साथ ही वायुसेना के 50 विमानों ने अपना पराक्रम दिखाया। सबसे खास बात तो यही रही कि इस साल मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतह अल सीसी गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि रहे। हालांकि इस बार गणतंत्र दिवस पर कई नई बातें भी नजर आई। पहली बार गणतंत्र दिवस की परेड Kartavya Path से होकर गुजरी। इससे पहले इस जगह को राजपथ के नाम से जाना जाता था, लेकिन इस बार भारत सरकार ने इस जगह को विकसित कर Kartavya Path का नाम दिया है। इसलिए गणतंत्र दिवस की परेड राजपथ नहीं Kartavya Path पर देखने को मिली, जो अपने आप में एक ऐतिहासिक पल रहा। Kartavya Path पर डेयर डेविल्स ने अपने प्रदर्शन से रोमांच भर दिया। बाइक पर डेयर डेविल्स ने गजब के स्टंट दिखाए। इस दौरान बाइक पर योग की मुद्राएं करते हुए दिखाई दिए। इसके साथ ही Kartavya Path पर रक्षा मंत्रालय और सांस्कृतिक मंत्रालय की ओर से सांस्कृतिक कार्यक्रम किए गए, नारी शक्ति को दर्शाया गया। सबसे खास बात तो ये है कि गणतंत्र दिवस की परेड में पहली बार अग्निवीर शामिल हुए। लेफ्टिनेंट कमांडर दिशा अमृत के नेतृत्व में 144 युवा नाविकों की नौसेना टुकड़ी ने Kartavya Path पर मार्च किया। इस दौरान टुकड़ी में तीन महिलाएं और छह पुरुष अग्निवीर शामिल रहे। भारतीय की अलग-अलग संस्कृति को दर्शाती झांकियों ने भी सबका मन मोह लिया। दुनिया तक इन झांकियों ने अलग ही मैसेज देने की कोशिश की है। यही वजह है कि भारत के गणतंत्र दिवस पर पूरा देश झूमता नजर आया। सबने भारत को चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस की खास अंदाज में शुभकामनाएं दी। साथ ही भारत के गणतंत्र दिवस को अपने देश में सेलिब्रेट भी किया। स्पेशल रिपोर्ट में आज के लिए इतना ही। नए रिपोर्ट के साथ फिर पेश होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।